कि पूरी दुनिया में इनके चर्चे हैं पुलिस जो पीएचपी के जो constable उनके और उस बच्चे के। वो हर बंदा देख रहा है कि बच्चा वायरल है, लेकिन उसके पीछे जो छुपे हकाई कि आपकी मेहनत है, आपकी बदौलत आपने वीडियो बनाई, आपने वायरल किया, वो सारा माजरा है क्या?
जी असलम, मैंने कैमरा वैसे ही ऑन कर लिया, वो कैमरा ऑन कर लिया, वो अपनी बातें करता गया जो कि इंटरेस्टिंग थी उसकी गपशप सारी, तो वो मैं रिकॉर्ड करता गया।
हम्म।
वो कल्चर ख़त्म कर रहा था कि यार बच्चा है ना, प्यार से बातें करे, मोहब्बत बड़े प्यार पुलिस और वो उसके दरमियान।
बिल्कुल मोहब्बत बढ़े।
तो वो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने, मैं बेसिकली अगर हल्फन ये बयान करता हूँ कि इससे पहले ना बच्चे को जानता था, ना ही मैं इसमें जितने किरदार हैं किसी को भी नहीं जानता था, किसी बंदे को मैंने देखा भी नहीं ज़िंदगी में।
बिल्कुल
मैं तो हमारा ये हमारी सोसाइटी है, हमारी सोसाइटी ने क्या सिखाया उसे वो वो बोल रहा था कि बच्चा आया, उसने कहा जैसे ही कि मेरा जो है ना पुलिस वाला पुराना जो ना यार था, तो उसने ऐसे टांग पे टांग रख के जब बात की ना बड़े फ़ख्र के साथ, तो बड़े अच्छा उसका अंदाज़ लगा।
बिल्कुल। ये वीडियो वायरल किसने की है? आपने की है कि किसने की है ये?
नहीं सर, ये हमारा ना अपना ही कोई
Lahore ki batain की वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को SUBSCRIBE करें, साथ में बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान असलम मूसा आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं Lahore ki batain। Lahore की बातों की तरफ से एक नई बात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, viral bacha जो सोशल मीडिया पर बड़ा वायरल हुआ, अपने फ़नी अंदाज से एक फ़नी जो रपट लिखा रहा था पुलिस वाले को, वो पेट्रोलिंग ऑफिसर एहसान भाई हमारे साथ मौजूद हैं। आए इनसे गुफ्तगू करते हैं, जानते हैं कि पूरी दुनिया में इनके चर्चे हैं पुलिस जो पीएचपी के जो constable उनके और उस बच्चे के। आखिरकार सबसे बड़ा मेन किरदार उस बच्चे को वायरल करने में एहसान भाई का है। आए इनसे गुफ्तगू करते हैं कि आखिरकार वो माजरा था क्या, वो बच्चा किस तरह इनके पास आया और वो रिपोर्ट किस तरह दर्ज करा रहा था। अस्सलाम वालेकुम
जी वालेकुम सलाम, शुक्रिया भाईजान।
भाई, हम बड़ा मशकूर है आपका कि आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। अच्छा एहसान भाई, हमें ये बताएं कि आखिरकार वो माजरा है क्या? बच्चा तो सोशल मीडिया पर वायरल है, वो हर बंदा देख रहा है कि बच्चा वायरल है, लेकिन उसके पीछे जो छुपे हकाई कि आपकी मेहनत है, आपकी बदौलत आपने वीडियो बनाई, आपने वायरल किया, वो सारा माजरा है क्या?
जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा मैटर ये था भाईजान कि मैं तो ऑन ड्यूटी मौजूद था वहाँ पे, तो बच्चा जब आया, कुछ बच्चे की हरकत या बात करने का लहजा इस तरह का था कि वो पहले ही लग रहा था कि थोड़ा सा ना और तरह का मतलब इंटरटेनमेंट कोई होगी इसमें, तो ऐसी जो रिकॉर्डेड होगी।
बिल्कुल कोई फ़नी बात करेगा।
तो वो जैसे ही उसने स्टार्ट किया तो मैंने कैमरा वैसे ही ऑन कर लिया, वो कैमरा ऑन कर लिया, वो अपनी बातें करता गया जो कि इंटरेस्टिंग थी उसकी गपशप सारी, तो वो मैं रिकॉर्ड करता गया साथ साथ। मैंने कहा ठीक है, बच्चा था वो प्यार से जितना डील किया वो अपने अंदर से खुलता गया, बातें करता गया, वो अपना दिल की बातें कर गया। तो
अच्छा, आप उसको एज ए फन और मज़ा ले रहे हैं उस बात का?
बस मैं तो एक वैसी जनरल बातें ना, जैसे कि उसके हौसला बढ़ाने के लिए कि बच्चा परेशान ना हो, जो दिल में है कर ले, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल
तो वो मैं वो पुराना हमारा दौर था, कभी हम देख के भाग जाते थे, चार पहियों में छुप जाते थे, डर जाते थे, वो कल्चर ख़त्म कर रहा था कि यार बच्चा है ना, प्यार से बातें करे, मोहब्बत बड़े प्यार पुलिस और वो उसके दरमियान।
बिल्कुल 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 मोहब्बत बढ़े।
तो वो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने किया, इसका दूर तक मैसेज भी किया, एक मोहब्बत वाला गया। तो वो बातें कर रहा। मैं बेसिकली अगर हल्फन ये बयान करता हूँ कि इससे पहले ना बच्चे को जानता था, ना ही मैं इसमें जितने किरदार हैं किसी को भी नहीं जानता था, किसी बंदे को मैंने देखा भी नहीं ज़िंदगी में, ठीक है। इनमें से जो यानी कि बाबा जी का जिक्र हुआ उनको भी नहीं, उनके बेटों का अ, अ, असल में तो जिक्र हुआ है बाबा जी सादिक साहब के बेटे का, तो मैं बेसिकली उनको भी नहीं जानता था वो कौन है क्या है। चलो ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह बाबा जी तो बड़े रिस्पेक्टेबल, मैंने बाद में भी देखे हैं, वो बड़े रिस्पेक्टेबल बंदे हैं, एजड पर्सन है, ठीक है।
एजेंट पर्सन है बिल्कुल,
वो अब क्या बातें थी घर में इनके क्या मामला, यानी कि या मोहल्ले में कहीं से बच्चे ने सीखा, वो ही उस बच्चे ने बोल दिया, ठीक है। अलबत्ता जब उसके वालिद ने वो वापस गया, उसके वालिद ने उसे डांटा डपटा, वो बात वहीं पे ख़त्म हो गई। वो बल्कि नेक्स्ट आपने देखा भी जीएनएन वगैरह में भी, वो फिर उस बात को मुकर गया कि नहीं नहीं अब वो ऐसी कोई बात नहीं, वो तो वो मेरे अंकल हैं और गलती से मेरे मुंह से निकल गई थी, ठीक है।
वो मेरे अंकल हैं।
तो ये बात थी इतनी सी। तो ये हमारे रिस्पेक्टेबल हैं, हमारे जो भी बुज़ुर्ग हैं, बड़े हैं, सारे हैं, तो बड़ी मोहब्बत वाले हैं। तो आ, हम जो है ना हर बंदे की कोई बड़ा है छोटा है, हम ये कल्चर कायम करना चाहते हैं, आपके दरमियान हमारे दरमियान मोहब्बत हो, आप इसी तरह खुश होकर मेरे साथ बातें करें।
अच्छा अच्छा, आपने बड़ा एक अच्छा बट पॉजिटिव इमेज दिया लोगों को भी, बच्चों को भी कि पुलिस का एक अच्छा इमेज है और बड़ा एक मतलब मोटिवेट भी किया लोगों को भी और उस बच्चे को भी।
जी जी जी
लेकिन आप जो उस बच्चे की गुफ्तगू है उसको किस नज़र से लेते हैं कि जिस तरह की वो बातें कर रहा था वो उसका भी थोड़ा सा अवाम को थोड़ा सा आ, मतलब कि बताया जाए कि वो जिस तरह की बातें कर रहा था वो आखिर किस तरह आप समझते हैं उसको?
सर, वो उसमें तो हमारा ये हमारी सोसाइटी है, हमारी सोसाइटी ने क्या सिखाया उसे वो वो बोल रहा था, ठीक है।
बिल्कुल
जो मेरे पुलिस डिपार्टमेंट की ट्रेनिंग थी मैं वो बोल रहा था। जैसे उसने कहा मुझे पैसे कितने ये वो, मैंने हर चीज़ को कहा कि यार आ जाओ, कुछ नहीं है, बस आप आ जाओ, आपका प्यार चाहिए, आ जाओ, कुछ भी नहीं है, ठीक ठीक।
बिल्कुल, आपने कहा आज आपकी एफ I R दर्ज होगी।
और जो आप उसमें देख रहे हैं वो हमारे माशरे ने सिखाया है, और वो गलत है या सही है, आप मैं अवाम वो बेहतर जानती है कि ये सही है कि गलत है।
बिल्कुल। अच्छा सर, एक और सवाल कि ये वीडियो वायरल किसने की है, आपने की है कि किसने की है ये?
नहीं सर, ये हमारा ना अपना ही कोई पुलिस का ग्रुप था उसमें, ठीक है। वो एज एक नहीं सर, फ़न के तौर पे नहीं, एक मैसेज के तौर पे की थी कि जो पहले तो फ़न के तौर पे बनाई थी, बाद में देखा कि मैसेज बड़ा अच्छा था कि बच्चा आया, उसने कहा जैसे ही कि मेरा जो है ना पुलिस वाला पुराना जो ना यार था, तो उसने ऐसे टांग पे टांग रख के जब बात की ना बड़े फ़ख्र के साथ, तो बड़े अच्छा उसका अंदाज़ लगा।
फन के तौर पर।
कुछ दिन वो मेरे मोबाइल में बच्चे भी देखते रहे, ठीक है, घर में। वो बाद में ना वो जो है ना वो उधर शेयर हो गई मैं ग्रुप में जो हमारे पुलिस का था पीएचपी का, यार एक अच्छा मैसेज है इसमें, हमें दूसरों को भी इसको अप्लाई करना चाहिए जैसे ये बच्चा बात कर रहा है। तो वो जब जो ही वो उसमें वो रिकॉर्डेड हुआ मैसेज, वहाँ से ना कहीं के सहाफ़ी हैं, लाहौर के भाई हैं, उनके पास चला गया, उसका आगे से बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स आया, वो वायरल होगी, जिसको सब ने बड़ा अप्रिशिएट किया कि यार, यानी कि एक ये भी चेहरा है पुलिस का कि कोई बंदा जब हमारा दौर था या ये वक्त था या ऐसे कुछ अर्सा पहले का वक्त था, तो पुलिस देखी नहीं, गलियों में दौड़ लगा दी, चार पहियों के नीचे छुप गए, थे आप मिल रहे हैं।
वो वायरल होगी, अब लोग मिल रहे हैं, पुलिस अच्छा रिस्पॉन्स दे रही है।
और ये जो हमारे भाई थोड़ा सा यानी कि इसमें सख्त मिजाज हैं, उनके लिए भी ये मैसेज था कि काइंडली हम एक कदम बढ़ाएं ना अवाम की तरफ, तो अवाम दस कदम हमारी तरफ आगे गले लगती है, ठीक है।
बिल्कुल।
तो हमें बढ़ाना चाहिए, इनसे प्यार करना चाहिए, ये हमसे बड़ा प्यार करते हैं।
अच्छा, वो जब स्कूल जा रहा था, पेपर शेपर देने जा रहा था,
वो पता नहीं पेपर ही देने जा रहा, मैं तो जानता नहीं, कह रहा हूँ कि इससे पहले मैं उसको किसी को भी हल्फन नहीं जानता, इन किरदारों को।
अच्छा अच्छा एहसान भाई, बहुत आपका शुक्रिया, आपने अच्छा एक मैसेज दिया।
जी thank you.
एंड पे लोगों को और क्या एज ए अवेयरनेस के तौर पर आप मैसेज देना चाहेंगे, क्योंकि हमारे मुआशरे में इस तरह के बच्चे आते हैं, क्योंकि बच्चा ही होता है वो जो फिर जवान होता है, फिर वही मुआशरे को आके सुधारता है।
जी जी
क्या वालिदैन को मैसेज देना चाहेंगे कि वो अपने बच्चों को किस तरह ट्रीट करें?
सर, ये बच्चा जो है ना छोटी उम्र है और इसकी जो है ना सारे जो मामलात है ना एक्टिविटीज़ वो बड़े लेवल वाले। अगर इसको पॉजिटिव यूज़ किया जाए ना, ये बहुत बड़ा टैलेंट है। अगर हम इसमें नेगेटिविटी फैलाएं ना, इस बच्चे को इसी तरह ही, ठीक है, जैसे वो थोड़ा फ्री है और वालिदैन का जो है बड़ों का जिस तरह वो नाम लेता है, अगर इस तरह बढ़ाएंगे ना इस तरफ से, तो ये बड़ा गलत होगा, ठीक है। हमें बड़ों का एहतराम, दूसरों का, सबका वो पहले है, ये हमें आने वाली नस्ल के लिए नस्लों तक आ जाएगी, ठीक है। ये गलत है। और जो चीज़ें और हैं कि हमारे लिए कि वो जो उसके अंदर टैलेंट है उसको पॉजिटिव यूज़ किया जाए।
जी तो नाज़रीन, आपने देखा एहसान भाई की कहानी, उन्हीं की ज़ुबानी, इस वीडियो के पीछे के मनाजिर के ये वीडियो वायरल किस तरह हुई और एहसान भाई ने एक मोहब्बत भरा पैगाम दिया हमारे बच्चों को भी, हमारे मुआशरे को भी, और हमारे जो जो बैड इमेज है हमारे पंजाब पुलिस का जो, वो भी लोगों ने, लेकिन एहसान भाई ने बड़ा अच्छा मैसेज दिया कि आप हमारे तरफ एक कदम बढ़ाएंगे, अवाम आपकी तरफ दस कदम बढ़ाएगी। आप इनके बारे में क्या कहना चाहते हैं, अपनी कीमती राय का इजहार करें। इसी के साथ अपने मेज़बान असलम मूसा को इजाज़त दें और देखते रहे Lahore ki batain। Pakistan जिंदाबाद।